नमस्कार दोस्तों, आज सुबह जब मैं क्लास ले रहा था तो एक स्टूडेंट कह रहा था कि I am successing, success में आईएनजी लगा रहा था। तो क्या दोस्तों सक्सेस में हम लोग आईएनजी लगा सकते हैं क्या? ये उसे कंफ्यूजन था। तो आपको ध्यान देना है कि कभी भी आईएनजी वर्ब में लगता है। अब सक्सेस इतना कॉमन वर्ड है कि लोग उसको वर्ब समझ जाते हैं, उसमें आईएनजी लगा देते हैं। तो आज मैं आपको सक्सेस से संबंधित आपको चार पांच ऐसे parts of speech बताने वाला हूं जहां पर कंफ्यूजन होता है, स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, समझ नहीं पाते कि करना क्या है। और मैं आपको सफलता यानी होता है सक्सेस, जो कि एक नाउन है, ठीक, अब्स्ट्रैक्ट नाउन। उसके बाद सफल सक्सेसफुल, ये एडजेक्टिव है, विशेषण जिसको हिंदी में कहते हैं। सफल होना succeed, ये वर्ब है। हाँ, यहां आईएनजी लगा सकते हैं आप, यहां नहीं लगाना क्योंकि वर्ब ही नहीं है ये। उसके बाद सफलतापूर्वक सक्सेसफुली, ये होता है एडवर्ब जो किसी वर्ब को क्वालिफाई करता है, ठीक है। अब हम लोग इसको फिल करके देखते हैं। ऊपर मैंने कुछ फिल इन द ब्लैंक्स दिए मैंने, जैसे I got, मुझे मिला, सक्सेस, I got success बोलेंगे आप लोग, सक्सेसफुल तो बोलेंगे नहीं। You are not, तुम नहीं हो, क्या नहीं हो, सक्सेसफुल नहीं हो। She will क्या succeed, देखो विल के बाद वर्ब आना चाहिए, तो she will succeed in his life, वह अपने जीवन में सफल होगी। अब किसी और के जीवन में सफल होगी तो हम लोग हर हिज, यहाँ पर लड़के के जीवन में सफल होने की बात चली तो हिज हो गया, और लड़की बोली कि मैं अपने जीवन में सफल होगी तो यहाँ पर हर आ जाता, ठीक है। उसके बाद में ही डिफीटेड अस, उसने हमें हराया सक्सेसफुली, मतलब सफलतापूर्वक हराया, इसका मतलब हो रहा है सफलतापूर्वक। तो ऐसे में फिल करना बहुत से एग्जाम्स में आता है और हमें ये पूछता है कि वहां हमें फिल करना है, या ये पूछता है कि वहां पर हम कौन सा parts of speech आएगा, तो ये आपको पता रहना चाहिए कि कौन सा parts of speech है। उसके बाद ही मीनिंग मालूम होने के बाद ही हम लोग अच्छे से उसको फील कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ और एग्जांपल देता हूं। आप सफलता चाहते हो, you want success, ना कि सक्सेसफुल। वह सफल होगी, she will be successful. अगर हम लोग इसको succeed से बनाना चाहें तो लिखेंगे she will succeed, ऐसा बोलेंगे। और सक्सेसफुल का यूज किया तो हमको बी लगाना पड़ा क्योंकि सक्सेसफुल यानी होता है सफल, सफल होता है हो के लिए हमको बी लगाना पड़ेगा इसमें, ठीक है। उसके बाद आप सफल हो सकते हैं, you can succeed, succeed का यूज कर रहे हैं, और इसको सक्सेसफुल से बनाएंगे तो you can be successful ऐसा बोलेंगे। तुमने सफलतापूर्वक जीता, तो तुमने जीता बोलेंगे पहले you won successfully. तो सक्सेसफुली जो है वो वॉन यानी वर्ब की विशेषता बता रहा है, वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए एडवर्ब हुआ। अब देखिए और आगे है सुंदर यानी होता है ब्यूटीफुल, सुंदरता यानी ब्यूटी, सुंदर बनाना ब्यूटीफाई, ये वर्ब हो जाएगा, सुंदरता पूर्वक ब्यूटीफुली। तो जब आप लोग इसका यूज करेंगे तो आप लोग मेक नहीं लगाएंगे क्योंकि ब्यूटीफाई यानी सुंदर बनाना होता है, उसके अंदर बनाना पहले से डला हुआ है। उसके बाद इक्वल समान, इक्वालिटी समानता, इक्वलाइज समान बनाना, इक्वली समान रूप से। हमें कहना है कि आपको समान रूप से व्यवहार करना चाहिए तो हम बोलेंगे you should behave equally, ये हो जाएगा। कुछ होमवर्क लिखा है हम लोग यहां पर, क्या वह सुंदर थी, वाज she beautiful. तुमने सुंदरता से समझाया, you explained beautifully. हमें अपनी भाषा को सुंदर बनाना चाहिए तो we should beautify our language.
तो ब्यूटीफाई होता है सुंदर बनाना, वहां पर मेक लगाने की जरूरत नहीं है। ताज में सुंदरता है, द Taj has beauty, beauty आ जाएगा। सभी लोग समान हैं, ऑल पीपल आर इक्वल, हमें समान रूप से व्यवहार करना चाहिए, वी शुड बिहेव इक्वली, ये वाला आ जाएगा। सरकार हर किसी को समान नहीं बना सकती, तो government can not equalise everybody, government can not equalise everybody होगा। यह समानता का अधिकार है, this is right to equality. तो दोस्तों ये थे टॉपिक, बहुत छोटा सा था, आपको लगता बहुत इजी है, लेकिन जब भी स्पीकिंग करते हैं या फिर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ऐसे वर्ड आते हैं तो स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, वहां पर कुछ का कुछ लेके आ जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, parts of speech बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको अगर आठों parts of speech को अलग से पढ़ना है तो उसका मैं अलग से वीडियो आपके लिए ला सकता हूं। वीडियो कैसा लगा फीडबैक दीजिए आप, और अच्छा लगा तो बहुत से लोगों को शेयर करें। और किस प्रकार के डाउट रहते हैं आपको प्लीज मुझे आप लिखें, उसका मैं अलग से वीडियो बना सकता हूं आपके नाम का। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।